बिटकॉइन के फोर आवर चार्ट के अंदर एक ब्रेकआउट आ चुका है। क्या ये एक रियल पंप है या एक फेक आउट है? आइए समझते हैं आज की इस वीडियो के अंदर। साथ ही आप लोगों ने जो भी क्वेश्चन पूछे थे कल और परसों वाली वीडियो के कमेंट्स के अंदर, उन सारे क्वेश्चन का जवाब आपको मिल जाएगा। एंड कुछ ऐसे ऑल्ट कॉइन्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा जिनके अंदर इस समय पे अच्छी ट्रेड्स बन रही है। वीडियो को स्टार्ट करें बिटकॉइन के फोर आवर चार्ट के साथ, जहां पे आप देख सकते हो एक फॉलिंग चैनल की फॉर्मेशन हमें देखने को मिली थी एंड कल इसके अंदर हमें एक ब्रेकआउट देखने को मिला। अब ब्रेकआउट आने से पहले ही मैंने आपको बता दिया था एंड मैंने पर्सनली एक लॉन्ग ट्रेड ली थी। उम्मीद करता हूं आपने भी मेरे साथ ली थी तो आप अच्छे प्रॉफिट में होगे। ऑलमोस्ट बीस परसेंट का प्रॉफिट मैंने यहाँ पे बना लिया है इस ट्रेड के थ्रू। बाकी इस ट्रेड के बारे में मैंने आपको परसों वाली वीडियो के अंदर ही बताया था किस टाइप की मैं एक ट्रेड लूंगा। वहां पे बहुत अच्छे से मैंने आपको एक्सप्लेन किया था किस तरीके से यहाँ पे जो यूएस का सीपीआई डाटा निकल के आया है वो अच्छा आया है, जिसके बाद यूएस मार्केट रिकवरी करेगी। देन उसके बाद जो है हमें एक मार्केट के अंदर भी रिकवरी देखने को मिल सकती है। एंड वही चीज़ हुई जब यूएस मार्केट यहाँ पे ओपन हुई, उसके जस्ट बाद बिटकॉइन के अंदर हमें रैली देखने को मिल गई, क्योंकि अगर आप यूएस मार्केट को भी देखते हो तो उसके अंदर भी एक रिकवरी हमें देखने को मिली थी। क्यों देखने को मिली थी? क्योंकि यूएस का जो सीपीआई डाटा था उसको फॉरकास्ट करा गया था एंड फॉरकास्टिंग अगर आप ध्यान से देखते हो तो प्रीवियस डाटा से काफी ज्यादा कम थी, जिस वजह से इस न्यूज ने एक पॉजिटिव इंपैक्ट डाला मार्केट के ऊपर एंड वो पॉजिटिव इंपैक्ट की वजह से बिटकॉइन इतना पंप करता हुआ हमें दिख गया। ऑल्सो मैंने आपको पिछली वीडियो के अंदर बताया था कि जब भी फियर और ग्रीड ट्वेंटी के अंदर आता है उस समय पे सबसे अच्छा बाइंग का तरीका होता है। अगर आप स्पॉट बायर हो, लॉन्ग टर्म बायर या होल्ड करना चाहते हो तो सबसे अच्छी जो बाइंग रहती है वो ट्वेंटी के अंदर जब फियर और ग्रीड होती है तब रहती है। उम्मीद करता हूँ आपने उस चीज़ को समझा होगा एंड एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे बनाया होगा ऑल्ट कॉइन में भी एंड बिटकॉइन में भी। नाउ सवाल ये आता है कि यहाँ पे और हमें होल्ड करना चाहिए, यहाँ से और रिकवरी हमें देखने को मिल सकती है या एक बड़ा डंप यहाँ से हमें देखने को मिलने वाला है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे अगर बिटकॉइन को आप डेली चार्ट के अंदर देखते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा डेली चार्ट में अगर हम बॉलिंजर बैंड का यूज करते हैं तो यहाँ पे जो मिडल लाइन होती है, ऐसे में जो हमारा होता है बॉलिंजर बैंड का, जो ब्लू लाइन आप पर्टिकुलरली बोल सकते हो, वो अभी तक क्रॉस नहीं हुई है एंड उसके ऊपर डेली कैंडल क्लोजिंग नहीं हुई है। एंड जब तक इस लेवल के ऊपर डेली कैंडल क्लोजिंग नहीं होती तब तक अभी भी मार्केट एक बेरिश ट्रेंड के अंदर है, जिस वजह से मुझे लगता है कभी भी यहाँ पे एक और फॉल हमें देखने को मिल सकता है। एंड यहाँ पे कोई अभी कंफर्मेशन नहीं मिली है कि एक रियल रिकवरी आ रही है। ठीक है, रियल रिकवरी तब आएगी जब यहाँ पे हमें एक कैंडल क्लोजिंग इस एरिया के ऊपर देखने को मिलेगी। अगर पार्टिकुलरली मैं आपको एरिया मार्क करके दिखाता हूँ तो ये वो एरिया है लगभग लगभग फिफ्टी नाइन फाइव हंड्रेड डॉलर्स के आसपास का। जब इसके ऊपर एक आपको डेली कैंडल क्लोजिंग देखने को मिल जाए तब आप मान लेना कि हाँ यहाँ से अब रियल रिकवरी हमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि प्रीवियस जो हाई था वो ब्रेक हो चुका है एंड एक डाउन ट्रेंड ब्रेक हो चुका है। और जब तक प्राइस इसके नीचे ट्रेड कर रहा है तब तक चांसेस आर वेरी हाई कि कभी भी हमें या तो इस बॉलिंजर बैंड की लाइन जो आप देख रहे हो यहाँ पे इससे रिएक्शन देखने को मिल जाए या फिफ्टी नाइन फाइव हंड्रेड डॉलर के एरिया से हमें रिएक्शन देखने को मिल जाए एंड प्राइस दोबारा से फॉल कर जाए। बाकी जो चीज़ें होंगी डेफिनेटली न्यूज़ के ऊपर डिपेंड करेंगी। यूएस का सीबी डाटा आना है कल, यानी कि इलेवेंथ ऑफ सितंबर को। अगर वो पॉजिटिव यहाँ पे आ जाता है, काफ़ी ज़्यादा फॉरकास्टिंग से कम आता है या फॉरकास्ट के भी बराबर आ जाता है, तो वो एक पॉजिटिव न्यूज़ होगी मार्केट के लिए, जिसके बाद मार्केट और पंप कर सकती है। बट अगर वो नेगेटिव आ गया तो मार्केट फॉल करेगी, अदरवाइज चांसेस आर हाई कि पॉजिटिव आने के बाद मार्केट के अंदर हमें एक पंप देखने को मिलेगा और भी बड़ा, ठीक है। और वो पंप कहाँ तक का हो सकता है, तो अकॉर्डिंग टू फोर आवर चार्ट अगर आप देखते हो तो वो पंप हमें सिक्सटी फोर थाउजेंड डॉलर तक का देखने को मिल सकता है, अगर यूएस का सीपीआई डाटा पॉजिटिव निकल के आता है तो एक्सपेक्टेशन के बराबर आता है या उससे कम आता है। तो कितनी एक्सपेक्टेशन है, एक्सपेक्टेशन है 2.6 की, 2.6 आया या 2.54 कितना भी आया उसके नीचे तो पॉजिटिव होगा। 2.7, 2.8 आया तो वो हल्का सा नेगेटिव हो सकता है, तब शायद उतना वॉल्यूम वाला पंप हमें देखने को ना मिले या मे भी फॉल भी करता हुआ दिख जाए। ना दूसरी इंपॉर्टेंट न्यूज हमें देखने को मिल रही है फेड के रेट कट को लेके, जो कि डेफिनेटली यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर रेट कट होता है यहाँ पे तो काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि रेट कट होने के बाद एक बड़ा फॉल आ सकता है बिटकॉइन के अंदर, बट मुझे नहीं लगता, मेरे हिसाब से रेट कट अगर हुआ तो वो एक पॉजिटिव मूव का इंडिकेशन देगा बिटकॉइन के लिए। बाकी देखते हैं किस तरीके से चीज़ें चलती हैं। फिलहाल के लिए जो इंपॉर्टेंट डाटा हमारे पास है वो यूएस का सीपीआई है। सीपीआई आने के बाद मैं आपको बता पाऊंगा कि किधर सही डायरेक्शन जा रहा है मार्केट का। बाकी तो दो चीज़ें होती हैं, जो र्यूमर्स वाली न्यूज़ के ऊपर ट्रेड लेते हैं वो बड़ा प्रॉफिट बनाते हैं, जैसे कि हमने बनाया। यहाँ पे आप देख सकते हो कल जो मैंने ट्रेड ली थी र्यूमर्स के ऊपर ही ली थी, सीपीआई डाटा आने से पहले यहाँ मेंशन भी कर दिया था। बाकी जो सीपीआई डाटा आने के बाद लेंगे वो शायद उतना प्रॉफिट ना बन पाए या हो सकता है प्रॉफिट ना भी बने। तो इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि जब रियल न्यूज़ नहीं आई है उससे पहले आप एक डायरेक्शन में ट्रेड ले लो, एंड वो डायरेक्शन आपके अंदाजे से होना चाहिए। अगर आपका अंदाजा सही निकलता है तो आप अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो मार्केट के अंदर, जैसे कि हमने कल यहाँ पे बनाया है। बाकी ऐसी कुछ और ट्रेड्स मैं आपके साथ टेलीग्राम के ऊपर अपने शेयर करता रहता हूँ और आगे भी करूंगा, तो मेक श्योर मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखना ताकि आपको ये ट्रेड्स फ्री में मिल पाए। टेलीग्राम का लिंक मेरे बायो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों के अंदर आपको मिल जाएगा। बाकी बिटकॉइन को अगर इस समय पे फोर आवर चार्ट के अंदर आप देखते हो तो एक रिटेस्ट की ओर आपको बढ़ता हुआ देखेगा। ये जो पार्टिकुलर कैंडल बनी है ये डेफिनेटली यहाँ पे बेरिश कैंडल बनी है, बट अगर यहाँ पे एक ग्रीन हैमर कैंडल बन जाती है या फिर जो फोर आवर कैंडल अब यहाँ पे जो बन रही है ये प्रीवियस कैंडल के ऊपर क्लोज हो जाती है, इस रेड कैंडल से बड़ी बन जाती है, तो ये एक बुलिश इंडिकेशन हो सकता है रिवर्सल का। एंड यहाँ से एक परफेक्ट रिटेस्ट की तरह हमें पंप देखने को मिल सकता है और वो पंप थोड़ा बड़ा भी हो सकता है। सिक्सटी फोर थाउजेंड डॉलर को भी हम इजीली हिट कर सकते हैं। बट अभी के लिए इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे ग्रीन बुलिश कैंडल बने, अगर बनेगी तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम के ऊपर, सो मेक श्योर आपने ज्वाइन कर ही लिया होगा। Now next बात करें कुछ इंपॉर्टेंट मीम कॉइन्स के बारे में जिनसे हमने अच्छा प्रॉफिट बनाया है। तो बैंडोज को जिन्होंने मेरे साथ बॉटम में बाय करा काफी अच्छा प्रॉफिट लिया, बुक कर लो चाहो तो, क्योंकि ऑलरेडी इसके अंदर पंप अच्छा खासा आ चुका है। लॉन्ग टर्म होल्डर तो होल्ड कर सकते हो। नेक्स्ट सनडोज कॉइन था जिसके अंदर बहुत तगड़ी रैली हमें देखने को मिली। कल मैंने आपको यहाँ पे बाइंग बताई थी, अगर आपने बाइंग करी थी मेरे साथ तो ऑलमोस्ट आप देख सकते हो लगभग लगभग आपने पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट बना लिया होगा। बना लिया तो बुक कर लेना इसको, ठीक है। अगला प्रोजेक्ट जो जो इस तरीके से पंप कर सकता है वो मेरे हिसाब से पॉप कैट हो सकता है। सेम कैटेगरी में आता है, ब्रेकआउट कर चुका है, प्रीवियस हाई को ब्रेक कर चुका है। यहाँ से अगर रैली आती है तो ऑलमोस्ट पच्चीस परसेंट की रैली मैं एक्सपेक्ट करूंगा इस कॉइन के अंदर भी। एंड that's why spot के अंदर एक छोटे अमाउंट में मैंने इसको बाय करा है। ध्यान रहे ये तीनों ही मीम कॉइन है, तीनों ही रिस्की प्रोजेक्ट है। दो के अंदर मैंने ऑलरेडी पैसा कमा लिया है, that's why मैं तीसरे के अंदर थोड़ा सा रिस्क ले रहा हूँ एंड यहाँ पे एक छोटा इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ। टारगेट यहाँ पे लेके चल रहा हूँ मैं जीरो पॉइंट सेवन।
डॉलर का, जो कि मुझे लगता है इजीली हिट हो जाएगा। तो चाहो तो आप इस ट्रेड को ले सकते हो स्पॉट के अंदर, बाकी definitely it's not a financial advice, totally आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट हाँ, छोटे अमाउंट में लेना क्योंकि मीम कॉइन है। It's time to take your question, जो भी आपने कल वाली वीडियो कमेंट के अंदर पूछे थे, जैस्मी कॉइन, सी कॉइन, मांटा, एक एक करके क्वेश्चन को यहाँ पे कवर करूंगा। पहला क्वेश्चन था सोलाना को लेके, जो कि करंटली आप देख सकते हो अपने सपोर्ट के ऊपर ट्रेड कर रहा है। लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था 107 डॉलर के आसपास अगर ये आता है तो वो एक अच्छा सपोर्ट है, वहां से रिवर्सल हम देख सकते हैं। एंड यहाँ पे लिमिट ऑर्डर मेरा लगा हुआ है अभी भी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट था मैटिक कॉइन को लेकर क्वेश्चन, जिसका अपडेट मैं आपको कल ऑलरेडी दे चुका हूँ, सारी चीज़ें वहाँ पे बता चुका हूँ, एक अलग अपडेट वीडियो और बना दूंगा इसके ऊपर। फिलहाल के लिए इसके अंदर स्पॉट बाइंग मैंने करी हुई है, because मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, मतलब पोल के अंदर एक्चुअल में करी हुई है, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ पोल के अंदर आने वाले टाइम में एक अच्छी रिकवरी हमें देखने को मिल सकती है। उसके बाद नेक्स्ट है वेनरी कॉइन, जो कि आप करंटली देख सकते हो अभी एक डबल बॉटम फॉर्मेशन बना के ऊपर की साइड जा रहा है। एंड यहाँ से मुझे लगता है वेनरी के अंदर एक रिकवरी देखने को मिल सकती है। वेनरी कॉइन का जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस एरिया है वो है अराउंड अराउंड 0.1126 डॉलर का। तो यहाँ पे मैं एक रिजेक्शन एक्सपेक्ट करूंगा, यहाँ तक का पंप हमें देखने को मिल सकता है वेनरी के अंदर, स्पेशली अगर बिटकॉइन यहाँ पे एक अच्छा रिटर्न दिखा देता है तो। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन था वो था डॉक्स कॉइन को लेके, जो कि अच्छा परफॉर्म करा है, एक अच्छी रिकवरी डॉक्स ने दिखाई है। फिलहाल के लिए जैसा कि आप देख सकते हो एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है डॉक्स कॉइन इस लेवल की। अगर यहाँ पे इसके ऊपर डेली कैंडल क्लोजिंग देखने को मिलेगी तो डॉक्स के अंदर एक अच्छी एंट्री बन जाएगी। लेवल अच्छे से मार्क कर लो, 0.001156 डॉलर का ये लेवल है, जो कि प्रीवियस हाई भी इसका रह चुका है। जब तक इसके ऊपर डेली कैंडल क्लोजिंग नहीं होती मेरे हिसाब से डॉक्स को बाय करना रिस्की रहेगा, कभी भी बड़ा फॉल इसके अंदर हमें देखने को मिल सकता है। बाकी जो पार्टिकुलर कैंडल यहाँ पे बनी है डेली चार्ट के अंदर डेफिनेटली बुलिश है, तो उसके हिसाब से चाहो तो आप स्पॉट एंट्री ले सकते हो, लेकिन रिस्क काफी ज़्यादा रहेगा डॉक्स कॉइन के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट प्रोडक्ट है साइबर कॉइन, जो कि अच्छा दिख रहा है, डबल बॉटम बना के ये भी यहाँ पे रिकवरी दे रहा है, ऑलमोस्ट बॉटम लेवल के ऊपर ट्रेड कर रहा था। यहाँ पे इसके अंदर एंट्री ली जा सकती है, स्पॉट के अंदर लेना चाहते हो, टारगेट यहाँ पे 4.4 का डॉलर का लेके हम यहाँ पे चल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था ब्लर कॉइन को लेके, जो अपने रेजिस्टेंस के क्लोज जा रहा है, 0.1999 की रेजिस्टेंस एरिया है इसका, यहाँ से रिजेक्शन देखने को मिल सकता है। प्रॉपर रिजेक्शन आता है तो शॉर्ट के लिए हम जा सकते हैं। नेक्स्ट है लीना कॉइन, जो कि अगेन एक अच्छी रिकवरी दिखा रहा है, मेरे हिसाब से लीना के अंदर रिकवरी हमें देखने को मिल सकती है। Now next question है जैस्मी कॉइन को लेके, जो कि अगेन थोड़ा बुलिश देखने को मिल रहा है। जैस्मी कॉइन मेरे हिसाब से एक अच्छा प्रोजेक्ट है, तो लॉन्ग टर्म अगर आप बाइंग करना चाहते हो तो अच्छे लेवल के ऊपर है, बाय करा जा सकता है। अगला प्रोजेक्ट है मांटा, जो कि एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है 0.675। अगर इसके ऊपर डेली कैंडल क्लोजिंग होती है तो मांटा नेटवर्क के अंदर एंट्री बनेगी, अदरवाइज नहीं बनेगी। नेक्स्ट है न्यूरो, जिसने बहुत अच्छा परफॉर्म यहाँ पे करा है। न्यूरो के अंदर मुझे लगता है जिस हिसाब से इसने प्रीवियस हाई अपना ब्रेक करा है, एक रिटेस्ट अगर इसके अंदर आता है 0.1528 इस लेवल के ऊपर दोबारा करके प्राइस आएगा, एक रिटेस्ट देगा तो एंट्री बनेगी। उससे पहले एंट्री ले सकते हो बट थोड़ा रिस्की ज़्यादा रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था इथफाई को लेके, जो कि अगेन बॉटम लेवल के ऊपर ट्रेड कर रहा है, चाहो तो उसके अंदर भी एंट्री ले सकते हो।
अदरवाइज ये अभी एक रेजिस्टेंस के ऊपर है, तो यहाँ पे अगर सेफ एंट्री लेनी है तो इस रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट होने का वेट कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन था ई एन जे कॉइन को लेके, जो कि आप देख सकते हो एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। एक अच्छी कैंडल हमें देखने को मिली है इस प्रोजेक्ट के अंदर। मेरे हिसाब से ई एन जे के अंदर स्पॉट बाइंग बना सकते हैं। अगर बीटीसी फॉल नहीं करेगा तो ई एन जे एक और रिकवरी यहाँ से दिखा सकता है, एक अच्छी रिकवरी ऑल ओवर हमें देखने को मिल सकती है। ई एन जे के अंदर वॉल्यूम अच्छे देखने को मिल रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन था यूनिस्वैप को लेके, जो अपने रेजिस्टेंस के क्लोज जा रहा है, सेवन पॉइंट वन डॉलर के आसपास का रेजिस्टेंस एरिया है। यहाँ पे अगर रिजेक्शन आता है तो हम यहाँ पे शॉर्ट लेने जा सकते हैं, because जैसे लास्ट टाइम बियर फ्लैग बना के फॉल करा था वैसे ही सिमिलर टाइप का पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है। एंड अगर ये बियर फ्लैग ब्रेकआउट हुआ तो यहाँ पे नीचे की साइड बड़ा फॉल हमें देखने को मिलेगा। लास्ट यहाँ पे क्वेश्चन था आप लोगों का जो था सी कॉइन को लेके, जो कि करंटली आप देख सकते हो ब्रेकआउट करा हुआ है। यहाँ से इसका टारगेट 0.35 लेके आप चल सकते हो अगर एंट्री ले ली है। बाकी अभी एंट्री लेना रिस्की है जब तक यहाँ पे बिटकॉइन अच्छे से एक रिटेस्ट नहीं दिखाता। तो ऑल ओवर आपके क्वेश्चन थे जिनका जवाब मैंने आपको दे दिया। बाकी जो भी सवाल हो मैटिक कॉइन को लेके, किसी और कॉइन को लेके कमेंट्स में पूछ लेना, नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं कवर कर लूंगा। ऑल्सो जिन लोगों के मैटिक कॉइन यहाँ पे शो वगैरह नहीं हो रहे उसके ऊपर एक डिटेल वीडियो मैं बना रहा हूँ कैसे वो प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करना है, तो उसके लिए कल रेडी रहना, कल आपको वीडियो मिल जाएगी।